गाइस अनकेडिमी लेकर आ रहा है आपके लिए फैक्ट फ्राइडे बैंक स्पेशल क्लास फिस्टा जहां पर एजुकेटर लेंगे जर्नल अवेर्नेस बैंकिंग अवेर्नेस सेशन और एक कम्ट्रीट एन प्रॉपर प्रिपेरेशन होगा और वो भी होगा फॉर फ्री जी ह पर पहले और वीडियोस अप्लोड की जाकर आप वो देखने ना लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो इस दर पर दिया मार्जिनल डिमांड ऑफ ए कॉम्टिटिव है डिमांड इस एक्स और प्राइस वाई तो मैंने कहा था पीछले वीडियो में कुछ मार्जिनल डिम बोला है यह सारे चीज़ें बोलते हैं तो हम लोग को क्या फाइंड करना होता है डे x upon dy क्या find करना होता है dx upon dy मतलब हम ने अभी तद d y by dx तो find किया है बस उसका reciprocal कर दे na है simple तो हम लोग इदे पर d y by dx ही find करते हैं but d y by dx find कर लेंगे उसका reciprocal करते हैं उससे पहले उससे पहले इदर पर function देखोंगे upon में है upon अपंसा यूपा वाहता है। इसमपल है %. मायनस यूपार रहेगा डियूबेटीव बाहर रहेगा झाल लेंगे और डिनॉल मेटर भी स्कुएर. same y इधर पर भी करेंगे y का derivative dy by dx अब देखो v v square इधर v के place पर क्या ये है न तो ये क्या हो जाएगा square हो जाएगा right formula का है v square तो v के place पर ये है तो ये bracket square बन जाए ठीक है अब v बाहर रहेगा that means x square बाहर रहेगा derivative किसका लेंगे u का तो u के place पर कौन है ये है x plus 2 ठीक है फिर minus ok minus अब u बाहर है derivative v का मतलब x plus 2 बाहर रहेगा derivative x square plus 1 का ok clear है ये बात yes it is रहेगा ok derivative x plus 2 x plus 2 का derivative क्या होगा x का derivative 1 plus 2 का derivative 2 constant है तो constant का derivative तो 0 तो 1 plus 0 तो 1 plus 0 को मैं क्या लिख सकता हूँ 1 लिख सकता हूँ ठीक है minus इधर पर x plus 2 x square plus 1 का derivative x square का derivative 2x अब इतना सब पता चल गया चल जाना चे x square का derivative 2x होता है क्या होगा ठीक है और 1 का derivative 0 तो मैं लिख सकता हूँ 2x plus 0 ठीक है लेकिन हम लोग 2x plus 0 को सिर्फ 2x भी लिख सकते हैं डिनॉमेटर में x square plus 1 whole square इसे ऐसे रखना है x1 नहीं करना है अब देखो इधर 1 multiply का इस bracket के साथ तो same रहेगा same रहेगा कोई changes नहाएंगे minus 2x multiply का इस bracket के साथ तो बनेगा 2x into x 2x square 2x into 2 4x डिनॉमेटर में x square plus 1 whole square क्लियर इतना बात ओके next आते है next x square plus 1 x square plus 1 bracket open करेंगे इदर bracket open करेंगे तो अंदर के सारी sign opposite हो जाएगा minus 2x square minus 4x okay correct समझ मैं अतना बात next x square plus 1 whole square next अब ध्यान दो ध्यान दो इदर पे light terms जो है वो solve है like terms कौह है इदर पर x² minus 2x² x² minus 2x² क्या होगा minus x² क्या होगा minus x² clear है finish 4x plus 1 minus 4x plus 1 और इदर पर x² plus 1 का whole square यह हमें क्या मिला dy by dx मिला हमें क्या मिला dy by dx हमें क्या निकालना था dx upon dy मैंने कहा तो marginal demand या ऐसा something आ गया तो dx by dy होता है तो dy by dx मिला है हमें dx by dy चाहिए तो इसका reciprocal करना पड़ेगा तो इसका reciprocal कर देंगे तो dx by dy उसी तरह से इधर भी reciprocal हो जाएगा x square plus 1 का whole square minus x square minus 4x plus 1 तो यह हमारा क्या होगा final answer होगा तो इसे फटा-फट से screenshot ले लो तो next question है y equals 5x plus 9 2x minus 10 वैसे uv rule लगाना है similar है तो y का derivative dy by dx अब इधर uv लगाएंगे तो u देखो देखो v के place पर क्या है यह है 2x minus 10 तो v square था तो नीचे क्या हो जाएगा 2x minus 10 का square अब आगे v तो v क्या है 2x minus 10 derivative of u u के place पर क्या है देखो u के place पर क्या है 5x plus 9 simple एकदम ठीके minus u बहार रहेगा means 5x plus 9 बहार and derivative of v v kya है 2x minus 10 clear है ठीके अब आगे 2x minus 10 as it is होगा ओके अब 5x plus 9 का derivative 5x का derivative 5 ऐसा होगा ना x का derivative 1 फिर 9 का derivative 0 राइट इस तरीके से होगा तो मैं direct लिखता है जरपे तो 5 बंजा 5 यह 0 तो नहीं लिखूंगा तो मैं direct लिखता है 5 बंजा 5 ओके थोड़ा सा एक एक से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ठीके 5x plus 9 next 2x का derivative 2 into 1 minus 0 यह होगा x का derivative 1 2 as it is रहेगा minus 10 का derivative 0 ठीके तो इसे 2 अंजा 2 ऐसे लिख सकता हूं है 2x minus 10 whole square अब इदर पर 5 multiply करेंगे अंदर तो 5 into 2x 10x minus 5 tens of 50 यह minus as it is रहेगा 2 को इदर multiply करेंगे तो 10x 2 9s are 18 denominator में 2x minus 10 whole square यह सब हमें क्या मिल रहा है dy by dx मिल रहा है हमें क्या निकालना है dxy dy निकालना है तो इदर bracket open करते हैं bracket open करते हैं तो 10x minus 50 इदर bracket open करेंगे तो minus 10x sign opposite जाएगा ना minus 10x minus 18 right minus 10x minus 18 denominator में 2x minus 10 का whole square अब इदर पर plus 10x minus 10x will get cancel cancel हो जाएगा all right minus 50 minus 18 कितना होते हैं minus 68 minus minus plus 50 plus 18 68 greater 50 इसका sign minus तो minus 68 और रीचे क्या होगा 2x minus 10 whole square यह हमें क्या मिला dy by dx मिला ठीक है हमें क्या निकालना है dx by dy निकालना तो इसका reciprocal कर देंगे तो dx by dy उसी तारह यह भी reciprocal हो जाएगा 2x minus 10 whole square और minus 68 समाज में clear है इतना बात इतना फटापट से copy कर लो ठीक है तो इतना हमारा u upon v rule सिखा है मैंने इस वीडियो में